सासाराम में कहीं नहीं लागू हुआ है 144 धारा। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh का ऐसा कहना है। जी हाँ, Lalan Singh का कहना है कि सासाराम में 144 धारा जो है वो लागू नहीं हुआ है। Amit Shah की जो रैली है वो रैली जो है वो रद्द नहीं हुई है। भाजपा जो है सिर्फ झूठ की राजनीति करना चाहती है। आपको बता दें कि रामनवमी के बाद सासाराम में जो है हिंसा की खबरें आ रही थी, जिसको लेकर Amit Shah की जो सासाराम की जो रैली है, जिस जनसभा को वो संबोधित करने वाले थे, वो जनसभा को रद्द कर दिया गया है, जिस पर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh का बयान आया है। उन्होंने कहा है कि Amit Shah की रैली जो है वो रद्द नहीं हुई है और सासाराम में 144 धारा भी लागू नहीं हुई है। Amit Shah जो है वो सिर्फ झूठ की राजनीति करना जानते हैं, सिर्फ वो प्रपंच करना जानते हैं। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan Singh ने शनिवार को भाजपा पर तंज कसते हुए कहा है कि सासाराम में रामनवमी पर हुए हिंसा के कारण केंद्रीय मंत्री Amit Shah की रैली रद्द नहीं हुई है। भाजपा की तैयारी वहां पूरी नहीं हुई होगी, लोग नहीं आ रहे होंगे, लोगों का विश्वास कम हो गया है, इसीलिए भाजपा ने वहां अपना कार्यक्रम रद्द कर दिया होगा। Lalan Singh ने कहा है कि सासाराम में कहीं धारा 144 लागू नहीं हुई है। ये बात जिला प्रशासन के द्वारा भी साफ कर दिया गया है। भाजपा झूठ फैला रही है। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने भाजपा को चुनौती देते हुए और Amit Shah का नाम लिए बिना इशारों में कहा है कि 2015 के चुनाव में उन्होंने एक ऑफिस खोल लिया है था वहां पर, इस बार भी जहां जहां मर्जी और जितना मर्जी ऑफिस खोल ले, मगर इस बात को वे भी जानते हैं कि बिहार में 2024 में उनका खाता खुलने वाला नहीं है। एक दो दिन नहीं, वे महीने कैंप करें, हम उनका स्वागत करते हैं। जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा ने कहा है कि गृह मंत्री Amit Shah के बिहार दौरे से बिहार की राजनीति की वस्तु स्थिति में कोई बदलाव नहीं होने वाला है। बेरोजगारी, महंगाई, गरीबी और भूखमरी से त्रस्त जनता ने इस बार भाजपा का बिहार में पूरी तरह से सफाया का मूड बना लिया है। प्रदेश के अंदर महागठबंधन की मजबूती और एकजुटता से भाजपा राष्ट्रीय नेतृत्व डरा हुआ है। भाजपा की बौखलाहट के कारण से गृह मंत्री Amit Shah बार-बार बिहार का दौरा कर रहे हैं। जेडीयू के प्रदेश प्रवक्ता हिमराज राम ने केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के सासाराम दौरे के रद्द करने के पीछे वहां भीड़ नहीं जुटने की आशंका को बताया है। उन्होंने कहा है कि बाबू जगजीवन राम के क्षेत्र में लोग भाजपा से काफी ज्यादा नाराज हैं, उनकी नाराजगी के कारण ही यह दौरा रद्द किया गया है। बहाने के रूप में अन्य कारण बताकर वो लोगों को गुमराह कर रहे हैं।
दरअसल जेडीयू का कहना है कि Amit Shah की जो सासाराम में रैली रद्द हुई है वो किसी भी हिंसा के कारण रद्द नहीं हुई है, ना ही 144 धारा के कारण रद्द हुई है। वो जान चुके हैं कि वो सासाराम में भारी भीड़ जुटा नहीं पाए हैं, लोग जो हैं उनके समर्थन में वहां आ नहीं रहे हैं। इसको लेकर उन्होंने वहां की जो रैली है, वहां की जो जनसभा है, उसे वो रद्द किए हैं। साथ ही साथ जेडीयू का ये भी कहना है कि जो Amit Shah हैं वो सिर्फ झूठ की राजनीति कर रहे हैं, वो सिर्फ झूठ और भ्रम लोगों के बीच फैला रहे हैं। साथ ही साथ पुलिस के द्वारा भी ये जानकारी दी दी गई दे दी गई है कि जो सासाराम में 144 धारा लागू की गई है वहां पर किसी भी प्रकार की कोई धारा लागू ही नहीं हुई है। जहां एक तरफ लोगों का कहना है, जहां एक तरफ बीजेपी का कहना है कि सासाराम में 144 धारा के कारण Amit Shah की रैली को रद्द किया गया है, तो जेडीयू का साफ साफ कहना है कि 144 धारा सासाराम में लागू ही नहीं हुआ है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation।